Hello friends, welcome to Student Pedia. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं St Xavier's College Ahmedabad के बारे में, जो कि एफिलिएटेड है गुजरात यूनिवर्सिटी से। एक ऑटोनॉमस कॉलेज है। यहाँ पर सब बहुत सारे आपको कोर्स देखने को मिल जाते हैं यूजी और पीजी में। बहुत सारे कोर्सेस है। इसमें हम बात करेंगे यूजी की, कब एप्लीकेशन फॉर्म आती है, admission process क्या है और यहाँ पर आपको किसका वेट करना है, किस डेट का वेट करना है, सारी बातें आपको पता चल जाने वाली है। और जो है मास्टर्स के लिए अलग से बना दूंगा, प्लेलिस्ट में ऑलरेडी बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाने वाले हैं और सेपरेटली सारे सब्जेक्ट के लिए मैं बना दूंगा, तो इसलिए आपको टेंशन नहीं लेना। काफ़ी लोगों का कमेंट आ रहा था बीसीए के रिगार्डिंग और कमेंट जो है यहाँ पर अगर आपके आते हैं तो उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ, इसलिए ये जो है आपको वीडियो देखने को मिल रहा है। यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको बतला दूँ, St Xavier's College Ahmedabad में admission process बहुत सिंपल है। क्या करना होता है, एप्लीकेशन फॉर्म जब भी आएगी बतला दूंगा डेट कौन से डेट में आती है, उसके बाद आपको यहाँ पर फॉर्म फिलअप करना होता है। वेबसाइट जो है कौन सी, तो St Xavier's College की एक ही वेबसाइट है कॉलेज वाली, उसी पे आकर जो है आपको एप्लीकेशन प्रोसेस देख लेना है और अपने जो है एडमिशन फॉर्म यहाँ पर जो है फिलअप कर लेनी है। उसके बाद देखेंगे आप, आपका सिलेक्शन होगा मार्क्स के बेसिस पे, यानी जितने भी आपके मार्क्स होंगे उसमें देखा जाएगा जितने लोग अप्लाई करेंगे उनमें अगर आपका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो आप यहाँ पर जो है एलिजिबल हो जाएंगे एडमिशन के लिए, आपको किया जाएगा ऑफर एडमिशन आप ले लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप पार्ट बन जाएंगे St Xavier's College Ahmedabad का। यहाँ पर जो है आपको बता दूं मेरिट के बेसिस पे होता है, तो इसके लिए आपके रिजल्ट होने काफ़ी ज़रूरी है। तो कहीं ना कहीं ये डिपेंड होती है रिजल्ट पे। आपके बोर्ड रिजल्ट जब भी आ जाएंगे क्लास ट्वेल्थ के, आप जो है यूजी फॉर्म का देखेंगे यहाँ पर जो है अवेलेबल हो जाएगा और फॉर्म आप फिलअप कर पाएंगे। पर डेट जो है अलग अलग सब्जेक्ट के थोड़े यहाँ पर चेंज हो सकते हैं क्योंकि सबका अलग होता है यहाँ पर। और मोस्टली आपको बतला दूँ यहाँ पर जो है एक ही डेट देखने को मिलती है, इसलिए ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना आपको। आपके रिजल्ट चांसेस है यहाँ पर मान लीजिए मई में आ जा रही है तो एप्लीकेशन भी मई में आपको देखने को मिल जाएगी, एप्लीकेशन मई से आप फिलअप कर पाएंगे। लास्ट ईयर का क्या था वो आपको यहाँ पर दिखा दूंगा मैं, जिससे आपको एक आइडिया हो जाए। यहाँ पर लास्ट ईयर की डेट आप देख सकते हैं 2022 का। यहाँ पर जो है आपको मई में भी एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिलेंगे और यहाँ आप देखें तो जून तक जो है आपको देखने को मिल जाता है एक्सटेंड होकर, पर उससे पहले भी कई लोगों का यहाँ पर देखा गया है कि डेट जो है ख़त्म हो जाती है। तो सब्जेक्ट वाइज यहाँ पर वेरी करता है। आप देख सकते हैं बैचलर ऑफ आर्ट्स वालों का यहाँ पर कम टाइम दिया गया था। उसी तरह अगर आप देखें यहाँ पर तो आपको इकोनॉमिक्स का देखने को मिलेगा तो ज़्यादा था, सेल्फ फिनेंस वालों का यहाँ पर जो है ज़्यादा नॉर्मली वक्त दिया जाता है। तो यहाँ पर जो है अगस्त तक जो है यहाँ पर एप्लीकेशन ओपन था और यहाँ पर जो है जो सेल्फ फिनेंस नहीं होंगे उसकी चांसेस है कि यहाँ पर जो है जल्दी डेट ख़त्म हो जाए, ज़्यादा एप्लीकेशन फॉर्म आती है उनमें, ठीक है। सीट नहीं बचती, सीट बचेगी तो डेट वो एक्सटेंड कर देते हैं। मेरिट लिस्ट जो है यहाँ पर अवेलेबल नहीं है साइट पे, अदर वो अदरवाइज़ मैं दिखा देता वो भी आपको। यहाँ पर नॉर्मल डेट आपको बता दूँ कौन सा डेट है, तो आपको बता दूँ अभी आपके एग्जामिनेशन हो रहे हैं जनवरी फरवरी में जो है नॉर्मली आपका यहाँ पर देखा जाए तो एग्जामिनेशन टाइम होता है। मार्च में भी एग्जामिनेशन कई बार आप देखेंगे होगा, फिर आपको टाइम मिलेगा यहाँ पर अप्रैल में, अप्रैल में, अप्रैल के बाद मई जून आपका जो होगा वो यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कई रिजल्ट आना स्टार्ट हो जाती है मई जून में।
मई और जून में जो है आपको यहाँ पर रेगुलर साइट पे रहना है, क्योंकि एक स्टेट की जो है यहाँ पर है नहीं, सारे स्टेट अलग अलग टाइम पे एग्जामिनेशन लेते हैं, सबकी रिजल्ट यहाँ पर अलग आती है। तो ओवरऑल सब कुछ देखकर यहाँ पर जो है फॉर्म निकालना होता है, ओपन होती है साइट, उसके बाद आपको इनफ टाइम दिया जाता है जिसमें आप फॉर्म फिलअप करेंगे। तो मई जून में जो है आप यहाँ पर एक्टिव रहिए। मई जून में जो है आपको एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल जाएगा, उसके बाद अप्लाई कर दीजिएगा जिस भी कोर्स में आपको अप्लाई करनी होगी। और जो है सिंपल बहुत प्रोसेस है अप्लाई करने का, सब कुछ साइट पे हो जाएगा। जब फॉर्म आएगी मैं अप्लाई करके बता दूंगा आपको कैसे अप्लाई करना है। और जो है अप्लाई करेंगे उस टाइम पे आपको यहाँ पर देनी होती है application fee. Form fill up करते वक्त आपको एप्लीकेशन फ़ी लगेगी, जो कि लास्ट ईयर फाइव हंड्रेड रुपीज़ थी। इस बार जो है चेंज हो तो मैं आपको अपडेट दे दूंगा। और यहाँ पर देखिए एक अच्छी बात है, यहाँ पर जो है आपको कुछ सब्जेक्ट में ज़्यादा कंपटीशन देखने को नहीं मिलता, इसलिए अगर अप्लाई करते हैं तो चांसेस ऑफ एडमिशन बिल्कुल रहेंगे आपके। और यहाँ पर जो है एलिजिबिलिटी मैं बता दूंगा सारे सब्जेक्ट की, नॉर्मल एलिजिबिलिटी है, आप साइट पे खुद ही जाकर देख सकते हैं कौन सा सब्जेक्ट रिक्वायर्ड है, क्या है, कौन से सब्जेक्ट में कितना फ़ी है, वो भी आपको इन्फॉर्मेशन वेबसाइट पे मिल जाएगी। फिर भी मैं कोशिश करूंगा अपडेट करने की, कुछ भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा अपडेट करने की। Thanks for watching, best of luck.